आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, a very happy new year, नए साल की आपको बहुत बहुत बधाई। ये 2022 आपका है, फोड़ देना इस बार, जिसको जो चाहिए ले लो। कल मैंने एक भी लेक्चर नहीं किया था दोस्तों, मेरा न्यू ईयर इतना बेकार गया है। मैंने कल, मुझे लाइव आना था इकतीस दिसंबर को, अब हो सकता है आज की डेट है, लेकिन मुझे लगता नहीं, मेरी हालत ऐसी है ही नहीं कि मैं आज लाइव आ पाऊँ, शायद कल आऊँगा। क्या हो गया है मुझे भाई यार, मेरी कम जो गर्दन है, कमर कह रहा हूँ, जो गर्दन है, मैं कल उठा सुबह सुबह, इतना असहनीय दर्द, मैं गलत करवट सो गया, एक करवट सो गया, जिसकी वजह से मेरी स्टिफ गर्द, जो नेक है वो स्टिफ हो गई है। तो अभी थोड़ा सा बेटर है, फिफ्टी परसेंट बेटर है। कल तो ऐसा लग रहा था कि एकदम गर्दन ही टूट गई, मर ही गए, इतना ज़्यादा दर्द था। तो इसलिए कल मैं लेक्चर नहीं ला पाया था। तो अभी मेरी जब हालत सही होगी एक दो दिन में, तभी मैं स्मार्ट बोर्ड पे आपको मेरी आवाज़ से भी पता लग रहा होगा। लेकिन आज मुझे थोड़ा सा अच्छा लगा, तो मैंने सोचा कि मतलब फिफ्टी परसेंट मेरा थोड़ा दर्द बेटर है। अभी भी मेरी गर्दन पूरी तरीके से मुड़ नहीं रही है, तो मुझे लगा अब लेक्चर्स रिज्यूम करने चाहिए। एक इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट बताना चाहता हूँ भाई, हमने अपनी सेल को एक्सटेंड कर दिया है, तीन जनवरी तक रहेगी। कल रात में बच्चों ने जान खा ली हम लोगों की कि सर ये नहीं है, सर पेमेंट नहीं हो पा रहा है, ये वो फलाना धमाका, इतने कॉल्स आए, इतने कॉल्स आए। तो ठीक है, परेशान मत हो, ये लास्ट डेट है, लास्ट एक्सटेंशन है तीन जैन तक। अब जिसको जो लेना हो, जिसकी जो पेमेंट की प्रॉब्लम हो, उसको ठीक कर ले। सेम चीज़ है, न्यू ईयर दो हज़ार बाईस आपको कूपन कोड यूज़ करना है, एक्स्ट्रा ट्वेंटी फाइव परसेंट सारे कोर्सेज पे होंगे। इन नंबर्स पे कॉल करिए, नहीं तो आप WhatsApp भी कर सकते हो। और यूपीएससी का शानदार कोर्स तो हमने बनाया ही है, तीन साल के लिए, एक दो तीन साल के लिए, तो इन नंबर्स पे कॉल करिए, नहीं तो WhatsApp कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हम आपको दे रहे हैं। और अगर आपको इसकी पीडीएफ, किसकी क्या पीडीएफ लेंगे, वैसे प्रीवियस लेक्चर की पीडीएफ आपको हमारे Study Glows डॉट कॉम पर मिल जाएगी। covid नाइन्टीन की बात करें दोस्तों, तो दो हज़ार इक्कीस इकतीस दिसंबर सिमिलर सिचुएशन में है जब दो हज़ार बीस था। अब आपको बता दूं कि लगभग सोलह हज़ार केसेस डिटेक्ट हुए हैं, सोलह हज़ार केसेस तीस दिसंबर को, सॉरी इकतीस नहीं तीस दिसंबर को। और पिछले साल इक्कीस हज़ार केसेस इसी समय डिटेक्ट हुए, यानी कि इतिहास फिर से दोहरा रहा है। हालांकि एक साल पहले भारत की कंडीशन बहुत अलग थी, आज बहुत अलग है। केसेस घटते जा रहे हैं, तो आप ये समझिए कि खुशखबरी है, केसेस कम हो रहे हैं। अब देश को लग रहा है कि भाई नया साल आ गया है तो अब सबसे खराब समय तो चला ही गया है, लेकिन अभी भी सेकेंड वेव ने जो हालत, जो बुरी हालत हमारी की थी, हम सबको पता है एक दिन में चार लाख केसेस आ रहे थे। अब 2022 कैसा जाएगा, क्या इसमें वाकई केसेस बढ़ेंगे? सेकेंड वेव की तरह 2022 में भी होगा? इतनी बड़ी होगी क्या थर्ड वेव, या थर्ड वेव आएगी? देखिए, इसका कोई सर्टेन आंसर नहीं है, अभी तक हम कुछ भी नहीं कह सकते। There is no certain answer as yet. लेकिन करंट असेसमेंट की बात करें, अब देखिए ओमिक्रॉन वेरिएंट ने पूरे यूरोप में तबाही मचा दी है। डेडली नहीं है ओमिक्रॉन, याद रखिएगा, डेडली नहीं है ये, खतरनाक नहीं, ऐसा नहीं मर रहा है कोई, नहीं, बहुत लोगों को तो पता भी नहीं चल रहा है। लेकिन माइल्ड केसेस अभी तक भारत में भी माइल्ड केसेस आए हैं। एक तो भारत में अच्छी बात यह है कि वैक्सीनेशन हो गया है, वैक्सीनेशन तेजी से है और अब बूस्टर डोज भी लगना शुरू हो गई है। लेकिन अभी तक कोई भी एज सच स्टडी नहीं आई है जब से ओमिक्रॉन आया है कि इसने ये हिंट किया हो कि भाई बहुत खतरनाक है ओमिक्रॉन। अभी तो इनिशियल है और अभी किसी भी देश में, भाई सौ से ज़्यादा देशों में अभी ओमिक्रॉन प्रेजेंट है, तो किसी भी देशों में ऐसा नहीं है कि covid डेथ रेट बहुत ज़्यादा हो। फ्राइडे को सुरेश काकानी जो कि एडिशनल कमिश्नर है बीएमसी के, उन्होंने बोला कि भाई देखो मुंबई में, देखो भारत में तो 700 से ज़्यादा केसेस आ गए हैं और मुंबई में 327 ओमिक्रॉन पेशेंट्स हैं। अभी तक किसी को भी ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं पड़ी है। तो पहली बात, Omicron is not as deadly जैसा हम सोच रहे थे, ठीक है। तो ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट सारे पेशेंट्स में नियरली जीरो। डेल्टा में तो बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए थी। एक और अच्छी होप, एक और अच्छी चीज़ है जिससे हम अमाशा लगा सकते हैं। भाई देखो, पिछले साल भारत ने वैक्सीनेशन कहाँ शुरू किया था? मतलब पिछले साल भारत ने वैक्सीनेशन शुरू किया था, लेकिन वो <clears throat> सोलह जनवरी से, मतलब जैन से, वो सिर्फ health line, health front line workers को, मतलब हेल्थ वर्कर्स और बाकी पुलिस वुलिस इन सबको लग रही थी। अप्रैल में हमारा प्रॉपर वैक्सीनेशन आम जनता को शुरू हुआ है। सेम चीज मैं बता रहा हूं कि अभी हम वैक्सीनेट हो चुके हैं, मतलब 110 करोड़ से ज्यादा, 90 परसेंट से ज्यादा लोगों को एक डोज तो लगी गई है। हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मांडविया ने यही बोला कि भाई हमने 145 करोड़ वैक्सीनेशन, covid 19 वैक्सीनेशन जो है वो पूरे कर लिए हैं। अगर सब कुछ मिला दे, दोनों डोजेस को मिला दे, बहुत बड़ा अचीवमेंट है। 60 crore Indians they are double vaccinated, उनको दोनों दोनों डोजेस लग गई हैं। तो यही डिफरेंस है सेकेंड वेव और थर्ड वेव में, है ना। पिछली बार भाई 2021 में जो गर्मी आई थी, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट एकदम से उनको भी नहीं पता था कि भाई ये क्या हो गया, क्योंकि इन्फेक्शन इतनी तेजी से बढ़े थे, कोई प्रिपेयर था ही नहीं।
ये चीज़ है। लेकिन अभी भारत थोड़ा ज़्यादा प्रिपेयर्ड है। तो तीसरा पॉइंट है, इंडिया की प्रिपेयर्डनेस जो है वो ज़्यादा है इस समय, क्योंकि वेस्ट में ओमिक्रॉन का देखिए इतना बड़ा खतरा है, तो हम ऑलरेडी प्रिपेयर्ड। पिछली बार डेल्टा ने, पिछले गर्मी में डेल्टा ने पूरी दुनिया ने में तबाही सेम टाइम पे मचाई थी, लेकिन इस बार पहले यूरोप में मचाई हुई है। तो ये चीज़ है। और उसके बाद फिर वही है ना कि जीनियस वो है जो दूसरों की गलती से सीखे। तो दूसरों की गलती की बात करें तो वेस्टर्न कंट्रीज में हॉस्पिटलाइजेशन इतने ज़्यादा है ही नहीं, ये चीज़ है। लेकिन हाँ, मैग्नीट्यूड जो है that is the cause for concern, बहुत तेजी से ये बढ़ रहा है। जैसे थर्सडे को अमेरिका में फिर से 5.8 लाख केसेस आए, आप समझ रहे हो, 5.8 लाख। यूके, फ्रांस, स्पेन में इनकी पॉपुलेशन ज़्यादा नहीं, छः छः सात सात करोड़ है, 2 लाख के करीब केसेस आ रहे हैं हर दिन। तो ये चीज़ है। अब भारत की अगर उस इसमें देखें तो भारत बहुत ज़्यादा आ सकते हैं, भारत की पॉपुलेशन ज़्यादा है, साइज बहुत ज़्यादा है, भीड़ भाड़ बहुत ज़्यादा होती है। तो ऐसा नहीं है कि खतरा टला नहीं है, खतरा तो है, ठीक है। हॉस्पिटलाइजेशन का बहुत ही लो रेट है, बेड्स की डिमांड कम है, आईसीयू ऑक्सीजन जो है वो इतनी ज़्यादा आपको नहीं चाहिए, बट स्टिल आप ये भी तो देखो कि भाई कुछ कह नहीं सकते, अभी तो इनिशियल इन्वेस्टिगेशन ये कह रही है। तो ये चीज़ है। फिलहाल हम दूसरे साल, पैंडेमिक के दूसरे साल में, 2019 में ये पैंडेमिक आया था, 2 साल पूरे हो चुके हैं। तो अब बेस्ट क्या है? बेस्ट यही है कि हमको कॉशियसली चलना है। ओमिक्रॉन भले इतना डेडली नहीं, लेकिन फिर भी भाई क्या पता किसी के लिए डेडली हो, किसी की इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा कम हो, तो इसीलिए covid अप्रोप्रिएट बिहेवियर फॉलो करिए। जैसे दिल्ली ने अभी येलो अलर्ट किया है, और भी राज्य जो है वो अपने हिसाब से कर्व कर रहे हैं। मास्क पहनिए, क्राउडिंग को अवॉइड करिए। तो ये लेक्चर था, एक बार फिर से आपको हैप्पी न्यू ईयर विश करना चाहूँगा। 3 जनवरी तक हमारी सेल जो है वो एक्सटेंड हो गई है। और भाई यार कोई गर्दन अर्दन अगर <laughs> हालांकि मैंने तो पेन किलर ली थी और थोड़ा बहुत एक्सरसाइज मैं कर रहा हूँ, लेकिन अगर किसी को पता है कब तक जाता है ये और कितनी जल्दी सही होगा और क्या करें, तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में बताएं। Thank you so much.